जय जवान जय किसान, मैं आपका रवि आजाद। साथियों, हम अभी हैं मेवात क्षेत्र का नूह जिला है और ये रोजका मेव जो जगह है यहाँ हम हैं। और 2010 में IMT रोजका मेव के नाम से नौ गांवों की 1600 एकड़ जमीन को औने पौने दामों में और कोर्ट में ना जा सकें धोखे से इंग्लिश में एक एग्रीमेंट के ऊपर किसानों के अंगूठे टिकवाए गए। लेकिन सरकार बदल गई। सरकार बदलने के बाद IMT रोजका मेव का जो बोर्ड था वो IMT सोना बना दिया गया। यहां पे एक तरफ सरकार कहती है चीन हमारा दुश्मन है और चीन देश का दुश्मन है, उसके बावजूद पिछले दरवाजे से चीन की एक बड़ी कंपनी है China State Construction Engineering Corporation Limited, जो यहां पे 180 एकड़ में काम कर रही है। पीछे आप देख सकते हैं यहां चाइना के लोग हैं, बहुत सारे अधिकारी आए हुए हैं और तमाम ये एक कंपनी बन रही, कोई बैटरी बनाने की एक कंपनी बन रही है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, जो समझौता हुआ 2010 में, जो जमीन अधिग्रहण हुई, उसके बाद 10 मांगों के ऊपर समझौता हुआ नौ गांवों के किसानों को सुविधा देने के लिए, यहां पे रोजगार और काम देने के लिए। आज तक वो समझौते लागू नहीं हुए। किसानों का एग्रीमेंट जो लोकतंत्र में अलोकतांत्रिक काम किया गया, किसान कोर्ट में ना जा सके और 2010 से 25 लाख रुपए ब्याज सहित प्रति एकड़ 1600 एकड़ का यहां किसानों का बाकी है। और चाइना की कंपनी जो हमारा दुश्मन देश है, उसकी कंपनी का हमारे देश में काम क्या है? यहां सभी किसान जुटे कंपनी के विरोध में, अपने अधिकारों को लेकर के, अपनी जो बची हुई मांगे हैं उनको लेकर के, और फैसला हुआ आज यहां की पंचायत में। डीसी साहब के साथ मीटिंग हुई है, हमारी कमेटी की मीटिंग हुई है, उसमें फैसला हुआ है कि हमें तमाम मांगों के लिए मंगलवार तक का समय चाहिए। आज यहां धरना सुबह से चल रहा था, आंदोलन चल रहा था, कुछ गुंडे बुला रखे थे कंपनी ने, गुंडों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज होगा, हमने दरखास्त भी दी है और प्रशासन के साथ बातचीत में ये बात हुई है। लेकिन भूमि अधिग्रहण के नाम पे, पूंजीवाद के नाम पे, कंपनी राज के नाम पे पूरे देश में किसानों की कीमती भूमि को अधिग्रहित करके और उनको ठोकर मारने का काम किया जा रहा। अब मंगलवार को मीटिंग है, अगर कोई फैसला सही नहीं हुआ, किसान की मांग नहीं सुनी गई, तो फिर यहां बड़ा आंदोलन होगा सारे हरियाणा को, देश को, देश को और हरियाणा को।